फर्स्ट है ग्रेड 2।
ग्रेड 2 जी।
हाँ,
अच्छा सर, इस पे कितनी लेयर डाली जाएंगी जी टोटल जी?
3 लेयर में होगा DBM।
अच्छा, 3 लेयर में DBM होगा।
हाँ, 250 mm DBM है।
अच्छा जी। अच्छा गाइज, मैं दीपक वत्स प्रांजल यात्रा के एक और ब्लॉग में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। आपने अभी तक हमारे चैनल प्रांजल यात्रा को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब व लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों, आज हम चेनेज नंबर 84 पर खड़े हुए हैं, जिस पर KCC Buildcon company काम करने में लगी हुई है। मैंने इस दिल्ली katra expressway के इससे पहले भी कई वीडियो अपलोड कर दिए हैं प्रांजल यात्रा चैनल पर। अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो कृपया उनको भी जाकर वॉच करें। आज हम जिस चैनल पर खड़े हैं 84 नंबर पर, यहाँ पर बूम प्लेसर मशीन काम करने में लगी हुई है। जो ये गार्डर कास्टिंग का काम होता है वो चला हुआ है। और आप ये पीछे मेरे गाड़ियाँ देख रहे हैं, पूरी ज़ोर शोर के साथ काम चला हुआ है। और ऐसा अनुमान है दोस्तों, 1.5 साल के अंदर ही इस एक्सप्रेसवे का काम दिल्ली कटरा का कंप्लीट हो जाएगा। हम इस पर प्रतिदिन वीडियो डाल रहे हैं, इस कंस्ट्रक्शन वर्क का अपडेट दे रहे हैं और आप वो पिछले वीडियो भी जाकर ज़रूर देखें। अगर नहीं देखें तो आपको सारे वर्क के बारे में पता चल जाएगा दिल्ली katra expressway पर कितना काम हो चुका है। दोस्त सुमित, एक बार थोड़ा जूम करके दिखाओ ये बूम मशीन को। दोस्तों, यहाँ पर गार्डर कास्टिंग का वर्क किया जा रहा है। ये boom placer machine girder casting का काम करने में लगी हुई है। दिल्ली katra expressway का निर्माण कार्य दोस्तों पूरी स्पीड के साथ चला हुआ है। इसका काम 16 पैकेजों में किया जा रहा है। ये आप पैकेज 3 का काम देख रहे हैं। पैकेज 3 पर KCC Buildcon company काम करने में लगी हुई है और जो पैकेज फर्स्ट है वो भी KCC Buildcon company के पास है और 2 पर CDS company काम करने में लगी हुई है। और दिल्ली katra expressway की शुरुआत बहादुरगढ़ के पास जसोर खेड़ी गांव से होती है, जो कि हरियाणा में पड़ता है। और दोस्तों, इस पर पूरी तूफानी रफ्तार के साथ काम किया जा रहा है। इससे पहले मैंने जो वीडियो अपलोड किया था DBM के वर्क के बारे में, वहां पर अब सेकंड लेयर भी डाल दी गई है। वो वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, आप वो उसे भी जाकर देखें। और दोस्तों, अब इस चेनेज नंबर 84 पर यहाँ पर DBM की फर्स्ट लेयर डालने का काम किया जा रहा है और डंपरों की काफ़ी लंबी लाइन लगी हुई है। पूरी जोर शोर के साथ KCC company काम करने में लगी हुई है। लेबर दिवाली की छुट्टी पर जाने वाली है, क्योंकि दिवाली का त्यौहार आ गया है दोस्तों नज़दीक। इस वजह से पूरी स्पीड के साथ काम करने में निपटाने में लगी हुई है। जो दिवाली की छुट्टियों का मनाने जाएंगे, उसका कोई काम पर प्रभाव ना पड़े, इसलिए पूरी तूफानी रफ्तार के साथ काम किया जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पर जो DVM के इंचार्ज हैं उनसे इस DVM के बारे में पूछेंगे और इस हाईवे का काम कब तक कंप्लीट हो जाएगा उनके अकॉर्डिंग उनके व्यू जानेंगे। और चलो दोस्तों, अब हम आपको उनसे यहाँ पर DVM in charge हैं, इनसे पूछते हैं delhi katra expressway पर जो DVM का काम चला हुआ है इस पर ये कौन सी लेयर डाली जा रही है। हाँ जी बताइए जी, कौन सी लेयर का काम चला हुआ है?
ये DBM first है, ग्रेड 2।
ग्रेड 2 जी।
हाँ,
अच्छा सर, इस पे कितनी लेयर डाली जाएंगी जी टोटल जी?
3 लेयर में होगा DBM।
अच्छा, 3 लेयर में DVM होगा।
हाँ, 250 mm DBM है।
अच्छा जी। अच्छा, ये उसके बाद कंप्लीट हो जाएगा DVM के बाद ये फाइन?
नहीं, उसके बाद SMA होगा, एक लेयर SMA का है पहले।
अच्छा, एक लेयर ASMA का होता है, उसके बाद जाके रोड फाइनल होता है।
कंप्लीट, हाँ फाइनल हो जाएगा।
अच्छा सर, इस एक्सप्रेसवे का काम में भी आपके अकॉर्डिंग कितने टाइम में कंप्लीट हो जाएगा, संभावना है? वैसे तो दिसंबर 2024 की डेडलाइन है, तो आपके अकॉर्डिंग
दिसंबर 2024 तक हो जाएगा कंप्लीट।
कंप्लीट हो जाएगा जी। अच्छा जी, तो इस पर कौन सी कंपनी लगी हुई है? KCC।
KCC Buildcon private limited.
अच्छा जी, अच्छा जी। और जी हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे सर? हमारे दर्शक जो देख रहे हैं वीडियो, उनको क्या वो देखना चाहेंगे जी?
बहुत बढ़िया रोड बन रहा है, इसी से आप रूट, इसी रूट से आप ट्रेवल करिए, बढ़िया रहेगा।
हाँ, अच्छा जी। दिल्ली से कटरा तक जैसे जी ये 6 लेन का बनना था पहले तो प्रोजेक्ट है, अब शायद ये 4 लेन बनाया जा रहा है। वैसे ज़मीन तो एक्वायर की गई है जो 6 लेन के अकॉर्डिंग की गई है।
जमीन लैंड तो है अपने पास, और रोड भी 4 लाइन के 6 लाइन की बन रहा है मतलब, लेकिन 4 लाइन इसका नाम दिया हुआ है क्योंकि इसका जो शोल्डर है वो ज़्यादा दे दिया है।
अच्छा जी। हम्म हम्म। अच्छा जी। अच्छा, जो ये बीच का एरिया है सर, हम यहाँ पर सुमित दिखाइए एक बार, ये एरिया है जो ये बीच का एरिया इसके रह गया, तो इसमें ग्रीनरी के लिए है जी ये?
हाँ, ग्रीन,
अच्छा जी।
ये मीडियन इसको बोलते हैं।
अच्छा।
तो ये 20 मीटर का 22 मीटर का मीडियन है, तो इसमें पेड़ पौधा लगा देंगे।
अच्छा जी। अच्छा जी। अच्छा, पेड़ पौधे के लिए है जी ये। अच्छा जी। चलो जी, आपने इतना कीमती समय दिया जी, उसके लिए जी बहुत बहुत धन्यवाद जी।
Okay, thank you.